अलो फ्रेंड्स मैं सब्रक्र सुनील तावार कंसल्टेंट एंट एंट एंड राइनोप्लास्टी नोसर्जन दोस्तो आज हम डिसकर्स करेंगे सेप्टल पर्फोरेशन क्या है सेप्टल पर्फोरेशन क्यों सेप्टल पर्फोरेशन होता है एंड वाट इस दा मैनेजमेंट दोस्तों बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिएगी बैल आइकोन को प्रेस करना एंड यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जिससे आने वाले ऐसे आनेक उपयोगी वीडियो की जानकरी आपको मिलती रहें दोस्तों सेप्टल परफॉरेशन बैसिकल दोस्तों सेप्टल परफॉरेशन एक नोज से रिलेटेड प्रॉब्लम है जो हमारा नाग के बीच में जो यह पार्टीशन होता है जिसको हम सेप्टम बोलते हैं यह सेप्टम क्या है कि एंटायर जो है दोस्तों इंटेक्ट रहना चाहिए जिससे दोनु नेजल कविटी से प्रेट रहें और हमारा जो नेजल वाल है हमारे को पार्शली एक नोज से ब्रीधिंग आता है फिर कुछ टाइम तक ही रेस्ट करता है पिर दूसरे नोज से ब्रीधिंग होता है तो इसलिए हमारे को जो नोज के बीच में सेप्टम है उसकी गोड़ने उसकी नीड जो है जौस की जरूत बनाई है दोस्तों है बहुत बार जोह इस सेप्टम में एक बड़ा होल हो जाता है जिसको हम सेप्टल προपोरिसन बोलते हैं अगर दोस्तों कारण की बात करते हैं तो इसमें जो है इसका जो कॉमनेस्ट जो इसका कारण है वह बैसिकली जो है आफ्टर दस स कारण भी हो सकता है या वो हो सकता है कि कई बार के जाए सेप्टम की सरजरी या कोई नोज की जो सरजरी कराई है उस नोज सरजरी की डिफाल्टी टेक्निक के कारण मान लो या कई बार क्या है पेशेंट की प्रॉब्लम जो है वो प्रिकोशन्स यूज में नहीं लेने की कि कि बार क्या है कि जो पेशेंट जो डाइबिटीक होते हैं उन में ज्याधा प्रॉम सेप्टम है उसके ओपर जो इंदर की चमडी जिसको बोलते हैं उसके बीच में पासफोरमेशन हो जाता है और वहां पर जो कार्टिलेज का पार्ट है वह को लैप टैमेज हो जाता है जिसको हम जो है और सेप्टम में जो बड़ा होल हो जाता है उसको हम सप्टल परफोरिशन जो पोलते हैं दोस्तों इसके कारण क्या दिटा पाउवले नुर्प कर सकता है बहुत बहुत बार जो septal perforation होता है उसके margin से दोस्तों patient को बार-बार bleeding होता है उसको वहां पर crust बनते हैं खरूंट ज्यादा बनते हैं बहुत बार foul-smelling भी होती है और दोस्तों कई बार क्या है लंबे समय तक जब भी perforation होता है तो हमारा जो nose का जो bridge है उसका support करन नोज बीच में से बैठ जाता है जैसे scooping appearance हो जाती है बहुत बार saddle nose हो जाता है जैसे किसी मकान का अगर पीलर आप अटा दोगे उसका support अटा दोगे तो बीच में उसमें bump आजाएगा लंप आजाएगा तो इस टाइप में nose बैठ जाता है बहुत बार दोस्तों उसके करन जो हमारे युवा जो लोग हैं जिनको बहुत बार कैरियर में problem आती है क्योंकि अगर आप एक यंग army aspirant हो आप air force में जाना चाहते हो आप पाइलेट बनना चाहते हो तो आपका septum that should be intact आपका nose जो है medical में बिल्कुल nose के लिए जो septum है वो center में होना चाहिए और उसमें कोई perforation नहीं होना चाहिए इसलिए दोस्तो यह जो problem है यह कई बार आपके carrier से related भी ऐसी होती है जिससे हमें बहुत निरासा होती है दोस्तो अब है इसका इलाज क्या है septal perforation का management दोस्तो इसका जो septal perforation का medically treatment नहीं है इसका surgical ही treatment है इसकी surgery की जाती है और इसमें surgery के लिए इसको जो ठीक करते हैं तो इसके लिए हमें graft की जरूत होती है यह जो graft है वो हमें जो है rib cartilage जो हमारा rib का जो portion है उसका partially part हमें harvest करके और वो जो हमारा जितना perforation है उसकी size का measurement करके और उसका एक दोस्तो एक framework बनाया जाता है और उस framework को जो open rhinoplasty यानि nose को open करके और उसको वहां पे set किया जाता है और यहां पर जो है rectus fascia या temporal fascia है उससे दोनों तरफ उसको cover किया जाता है nose के बीच में जो है बड़ी जटिल प्रकरिया है जिसमें क्या है कि जो है वो अंदर का flap लेके उसको cover किया जाता है क्योंकि दोस्तों यह जो प्रकरिया है surgery की बहुत जटिल होती है अमोमन इसको बहुत कम लोग कर पाते हैं और कई बार क्या है सारी अच्छी टेकनिक के बावजूद भी जो है नया जो हम graph लगाते हैं जो नई cartilage लगाते हैं वहाँ पे blood circulation नहीं start हो पाता बट अच्छी टेकनिक से अगर हम करते हैं और सब कुछ अच्छा होता है तो अमोम से Ji Success के लिए ऐसमें लगता है एन ब्रiki करने में लेकि अगरा चलो तोिंडिया श्रुपे से लेके करीबयेगी लाग-2- untuk कई चार्ड ढया ब्रोण करता है सब्सक्राइब करता है कि इस पैसिपेड dos口 कि शीचंट के सब्सक्राइब कितना बड़ा है सो दोस्तो बट सरजरी के माध्यम से जो है इसको जो है ठीक किया जाता है बट यह जो सरजन है वो पुरा 3D इसके लिए रेडी होना चाहिए कि आप अपनी तरफ से बैस्ट कर रहे हैं आगी जो भी होगा उसको देखेंगे बहुत बार इसमें जो है पीशेंट का सवाल होता है कि सर इसमें गारंटी है कि ठीक हो जाएगा दोस्तो ऐसा कहीं नहीं है क्योंकि जो हमारी बोडी से सब्सक्राइन पार इससी है किया ट는। आपका सवाल है कि सब्सक्राइन है नहीं है कि स feedback क्योंकि철 चेदका डंडी णसया है ह। 다음 बार इसमें जो इन टाल खोगे होना च्रीक, एम